मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय दो से लिया गया था। आज के पाठ में हमने सृष्टि रचना का दूसरा वृत्तांत सुना। पहला वृत्तांत था अध्याय एक वाक्य एक से लेकर अध्याय दो वाक्य चार तक, और सृष्टि रचना का दूसरा वृत्तांत है अध्याय दो वाक्य चार से लेकर। और आज के पाठ में दो विषय उभर के आए हैं। पहला विषय है मनुष्य की उत्पत्ति और दूसरा विषय है भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष। मनुष्य की उत्पत्ति के बारे में, सृष्टि के बारे में हम पढ़ते हैं, प्रभु ने धरती की मिट्टी से मनुष्य को गढ़ा और उसके नथनों में प्राण वायु फूंक दी। इस प्रकार मनुष्य एक सजीव तत्व बन गया। वचन में हमने सुना कि प्रभु ईश्वर ने धरती की मिट्टी से मनुष्य को गढ़ा, मनुष्य का पुतला बनाया और उसके अंदर अपने प्राण वायु फूका। ईश्वर ने मनुष्य को इस धरती के मिट्टी से गढ़ा। मनुष्य का शरीर मिट्टी है, इसीलिए उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय तीन वाक्य उन्नीस में हम पढ़ेंगे, प्रभु ईश्वर ने आदम और हेवा के पाप के बाद उनसे कहा, मनुष्य तू मिट्टी है और तू मिट्टी में मिल जाएगा। तू मिट्टी है और मिट्टी में मिल जाएगा। स्तोत्र नब्बे उसके वाक्य तीन में हम पढ़ते हैं, स्तोत्रकार कहता है कि ये प्रभु तू मनुष्य को मिट्टी में मिला देता है। मनुष्य मिट्टी है और मिट्टी में मिल जाता है, लेकिन ईश्वर ने उसके अंदर प्राणवायु फूका, अपने वायु फूका, अपना आत्मा रखा और वो सजीव तत्व बन गया। हम यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय छह वाक्य तिरसठ में पढ़ते हैं, प्रभु यीशु कहते हैं, मांस व्यर्थ है, आत्मा ही जीवन देता है। हमारा ये शरीर व्यर्थ है, ये मिट्टी में मिल जाएगा, लेकिन आत्मा हमें जीवन प्रदान करता है। ईश्वर ने मनुष्य के पुतले के अंदर अपने प्राण वायु फूका। मेरे प्रिय भाई और बहनों, ये प्रक्रिया आज भी जारी है। ईश्वर प्रतिपल हमारे अंदर अपने प्राण वायु को फूक रहा है। जिस समय वो प्राण वायु फूकना बंद करेगा, हमारा ये शरीर मिट्टी में मिल जाएगा। ईश्वर ने आदम के उस पुतले के अंदर अपने प्राण वायु फूका। एक एक पल के लिए, एक एक सांस के लिए हमें ईश्वर को धन्यवाद देने की आवश्यकता है। दूसरा विषय है भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष।
वचन में आपने सुना, प्रभु ईश्वर ने धरती से सब प्रकार के वृक्ष उगाए जो देखने में सुंदर थे और जिसके फल स्वादिष्ट थे। वाटिका के बीचों बीच जीवन वृक्ष था और भले बुरे के ज्ञान का वृक्ष भी। और इस भले बुरे के ज्ञान के वृक्ष के बारे में आगे आपने सुना वाक्य 16 और 17 में प्रभु ईश्वर ने मनुष्य को यह आदेश दिया, तुम वाटिका के सभी वृक्षों के फल खा सकते हो, किंतु भले बुरे के ज्ञान के वृक्ष का फल नहीं खाना, क्योंकि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे तुम अवश्य मर जाओगे। प्रभु ईश्वर ने एक सुंदर बगान बनाया जिसमें मनुष्य को रखा और सभी वृक्षों के फल स्वादिष्ट थे, अच्छे थे, भले थे। लेकिन बीचों बीच ईश्वर ने एक भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष रोपा, जिसके फल के बारे में प्रभु ने कहा उसको खाओगे तुम मर जाओगे। ये भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष क्या है, मनन, मनन चिंतन करेंगे। देखिए, ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाया, बाइबल कहती है, और ईश्वर ने मनुष्य के अंदर अपने गुण रख दिया। और ईश्वर का एक गुण है स्वतंत्रता, और ईश्वर ने मनुष्य को, आप और मुझे स्वतंत्र बनाया है। हम ईश्वर की कठपुतली नहीं हैं। इस सत्य को जानना आवश्यक है। हम कठपुतली नहीं हैं, बल्कि हम स्वतंत्र हैं। हम ईश्वर के लिए हाँ भी कह सकते हैं, ना भी कह सकते हैं। हम भलाई चुन सकते हैं, बुराई भी चुन सकते हैं। हम जीवन चुन सकते हैं, मृत्यु भी चुन सकते हैं। विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय 30 उसके वाक्य 15 में और 19 में प्रभु कहते हैं, मैं तुम्हारे सामने जीवन और मृत्यु, भलाई और बुराई दोनों रखता हूं, तुम जीवन को चुनो। ईश्वर मनुष्य के सामने चुनने का अधिकार रखता है। तुम्हें चुनने का अधिकार है, तुम चुनो। ये हमारी स्वतंत्रता का हिस्सा है। अगर हम कठपुतली होते तो हमें चुनने का अधिकार नहीं होता, लेकिन इसलिए कि हम स्वतंत्र हैं, हमें चुनने का अधिकार दिया गया है। ये प्रेम का मामला है। ईश्वर ने ऐसा किया, चुनने का अधिकार। हमें उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय 19 में पढ़ने को मिलता है, ईश्वर ने सोदोम और गोमोरा दो नगरों को नष्ट किया, लेकिन वहाँ पर रहने वाले एक धर्मी परिवार को ईश्वर ने बचाया, लोत के परिवार को। उनसे कहा कि भाग जाओ यहाँ से, लेकिन भागते समय कोई भी मुड़कर नहीं देखना। और हम पढ़ते हैं कि लोत की पत्नी ने मुड़कर देखा और वो नमक का खंभा बन गई।
ईश्वर ने फिर मनुष्य को चुनने का अधिकार दिया। सामुएल के पहले ग्रंथ के अध्याय पंद्रह में आप पढ़ेंगे कि ईश्वर ने इसराइल के राजा साउल को अधिकार दिया कि वो जाकर अमलेकियों को हराएँ, सामर्थ्य दिया कि जाकर हराएँ, लेकिन एक शर्त रखा। क्या शर्त है? कि वहाँ से कुछ भी अपने देश में नहीं ले आना। पूरी बाइबल में इसी तरह हम देखते हैं कि ईश्वर शर्त रखता है। क्यों? मनुष्य को चुनना है, अपना चॉइस करना है। ईश्वर आपके लिए नहीं चुनेगा, आपको चुनना है। तो भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष का मतलब यही है, ईश्वर ने मनुष्य के सामने भलाई और बुराई दोनों रखा, तुम चुनो। लेकिन हम जानते हैं आगे उत्पत्ति ग्रंथ में पढ़ेंगे कि मनुष्य ने उसी पेड़ का फल चुना। वह भलाई का अनुभव करता था, ईश्वर के साथ था, भले का अनुभव करता था, लेकिन वो चाहता था कि बुराई का भी थोड़ा अनुभव करें। भले बुरे के ज्ञान का अनुभव, ज्ञान बाइबल में है अनुभव। वो बुराई का भी अनुभव करना चाहता था। लूकास के सुसमाचार के अध्याय पंद्रह में हम उड़ाऊ पुत्र के बारे में सुनते हैं। उड़ाऊ पुत्र अपने पिता के भवन में, धनी पिता के भवन में आराम से जी रहा था, लेकिन उसके मन में एक धारणा आई कि मैं यहाँ कब तक जीऊँगा, मैं स्वतंत्र जीवन जीना चाहता हूँ, परदेश में जाकर ऐश का जीवन जाना जीना चाहता हूँ। चला जाता है और वो भोगता है। मनुष्य बुराई को ही चुनना चाहता है। बड़ी मजे की बात है। आपने देखा है सिगरेट पर लिखा हुआ रहता है, यह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इसके बावजूद मनुष्य उसको उठाता पीता है। मनुष्य जानता है कि दारू पीना शरीर के लिए और जीवन के लिए अच्छा नहीं, परिवार के लिए अच्छा नहीं, तब भी पीता है। मनुष्य जानता है कि गुटखा खाना, अन्य चीजें खाना अच्छा नहीं, इससे कैंसर आ सकता है, इसके बावजूद वो करता है। मनुष्य जानता है कि वासना संबंधी कई अपराध और पाप करना अच्छा नहीं है, एड्स का रोग तक आ सकता है, तब भी वो करता है। भले बुरे का ज्ञान का वृक्ष है, लेकिन मनुष्य बुराई को भी चखना चाहता था। ये मनुष्य के पतन का कारण बनता है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज भी प्रभु ने हमारे सामने यह चुनने का मौका दिया है। उत्पत्ति ग्रंथ में कहानी के रूप में लिखा गया है, लेकिन आज प्रतिदिन के जीवन में वास्तविकता है। चुनने के लिए ईश्वर अवसर देता है। हमें भलाई चुननी है, हमें जीवन चुनना है।